दोस्तों, बिग बॉस सीजन 17 के लाइव फीड में बीती रात को घर के अंदर अभिषेक कुमार जो है वो काफ़ी दुखी और काफ़ी परेशान थे, क्योंकि अभिषेक कुमार को अपने Eviction का डर सता रहा है। जी हाँ दोस्तों, अभिषेक कुमार का दर्द जो है वो मुनव्वर के सामने झलका है और मुनव्वर से बात करते हुए अभिषेक ने बताया है कि उसको इस बार वीकेंड के वार एपिसोड के दौरान बहुत डर लगने वाला है, क्योंकि उसको निकाला जा सकता है। और अभिषेक ने यह भी कहा है कि वो इस समय शो को छोड़कर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहते। उनका सपना था इस शो में आने का और उनको कम से कम अपने ऊपर इतना भरोसा तो था कि वो टॉप फाइव में अपनी जगह बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अभिषेक ने कहा कि उनको ये इस बात का बिल्कुल भी घमंड नहीं है कि वो शो की ट्रॉफी उठाएंगे, इतना प्राउड नहीं करते हैं वो अपने ऊपर, लेकिन उनको अपने ऊपर इतना भरोसा तो है कि उन्होंने अपने शो में जो योगदान दिया है उसके आधार पर अपने लिए टॉप फाइव में थोड़ी बहुत तो जगह बनाई होगी और वो ऐसे मुकाम पर पहुंचने के बाद शो में इस तरीके से नहीं जाना चाहते। जी हाँ दोस्तों, अभिषेक ने बीते दिन घर के अंदर जो है लड़ाई झगड़े के दौरान समर्थ को थप्पड़ मार दिया था, जिसकी वजह से बिग बॉस ने तो दंड दिया ही था, लेकिन अभिषेक कुमार का जो आखिरी फैसला है वो वीकेंड के वार एपिसोड के दौरान सलमान खान के द्वारा किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सलमान खान हो सकता है कि यहाँ पर अभिषेक कुमार की गलती की वजह से उनको शो से भी बेघर कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों फिजिकल वायलेंस हुई है और ऐसे में फिजिकल वायलेंस आप तो जानते ही हैं कि घर के अंदर बिल्कुल भी अलाउड नहीं है और हो सकता है कि अभिषेक कुमार को घर से बेघर कर दिया जाए। लेकिन दोस्तों एक तरीके से देखा जाए तो अभिषेक कुमार को निकालना बेहद ही ज़्यादा गलत होगा, क्योंकि सामने वाला पक्ष देखे तो यहाँ पर अभिषेक कुमार को जिस तरीके से समर्थ ने पोक किया है वो तरीका वाकई काफ़ी गलत है। अगर एक बार पोक करे और उसमें अगर थप्पड़ मार दे तो फिर अभिषेक गलत होगा, लेकिन यहाँ पर समर्थ ने एक दो दिन से नहीं बल्कि लगातार दो हफ्तों से यहाँ पर अभिषेक को परेशान कर रखा है। उसको नेक्स्ट लेवल ज़्यादा पोक किया जाता है, हद से भी ज़्यादा पोक किया जाता है और यही वजह है कि यहाँ पर अभिषेक के सब्र का जो बांध था वो कहीं ना कहीं टूट चुका है और इसी वजह से अभिषेक ने आओ देखा न ताओ जल्दबाजी में ये कदम उठा लिया और समर्थ के गाल पर तमाचा मार दिया। और इस हिसाब से अगर अभिषेक को निकाला जाएगा तो ये तो वाकई फैंस के लिए काफ़ी शॉकिंग होगा और कहीं ना कहीं अनफेयर भी होगा अभिषेक के साथ, क्योंकि दोस्तों आपको सीजन थर्टीन तो याद ही होगा जिसमें सिद्धार्थ शुक्ला और आसिम रियाज जो है वो एक दूसरे को इसी तरीके से पोक करते थे, इंस्टिगेट करते थे, दोनों के बीच में झगड़े होते थे। यहाँ तक कि उस सीजन में तो अब तक का सबसे ज़्यादा हाथापाई हुई है। जी हाँ दोस्तों, खुलेआम धक्के दिए जाते थे, लेकिन इसके बावजूद बिग बॉस दोनों तरफ का पक्ष देखते थे और दोनों तरफ के पक्ष को देखते हुए ही फैसला लिया जाता था। यानी कि आसिम जिस तरीके से पोक करता था और सिद्धार्थ जिस तरीके से फिजिकल वायलेंस करता था, उस आधार पर दोनों को नहीं निकाला जाता था, क्योंकि उन दोनों की गलती बराबर इक्वल हो जाती थी वहाँ पर और इस वजह से दोनों को नहीं निकाला जाता था। और इसी आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी इन दोनों को नहीं निकालना चाहिए, ना अभिषेक को ना समर्थ को कुछ कहना चाहिए। आपका क्या है कहना इस पर, अपनी राय हमें कमेंट में बताएं। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।